Assalamu alaikum dear class 6 students. I am teacher Waqar Yasin from UPS Turkapora. प्यारे बच्चों, आज हम टर्म फर्स्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास सिक्स का हिस्ट्री का लेसन नंबर वन जो है, जो सिलेबस के हिसाब से चैप्टर फाइव बनता है, वो है kingdoms kings and early republic. ये है हमारा आज का मेन टॉपिक लेसन का। प्यारे बच्चों, स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। प्यारे बच्चों, लेटर वैदिक पीरियड में जो ट्राइबल ऑर्गेनाइजेशन थी, यानी ट्राइब्स की जो ऑर्गेनाइजेशन थी, जनजातीय लोग जिन्हें कहते हैं, उनकी जो तंजीम थी, वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी आइडेंटिटी, अपनी पहचान चेंज करने लगे और आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली ये शिफ्ट होने शुरू हो गए एक टेरिटोरियल आइडेंटिटी में। यानी इन्होंने एक अपनी टेरिटरी कायम कर ली और इसका नाम भी इन्होंने दिया, इसका नाम इन्होंने दिया जनपदा, यानी स्टेट्स। प्यारे बच्चों, ये स्टेट्स एक ही ट्राइब यानी सिंगल ट्राइब को बिलोंग करती थी, यानी एक ही ट्राइब एक पूरी स्टेट बना लेते थे, कायम कर लेते थे। जैसे शाक्याज, शाक्याज की अपनी एक स्टेट थी जिसमें सिर्फ शाक्याज की कास्ट के लोग ही रह सकते थे। और मोलाज, ये एक और ट्राइब है जो उस वक्त हिंदुस्तान में मौजूद थी। तो इन्होंने अपनी एक स्टेट कायम कर ली जिसमें एक ही ट्राइब रह सकती थी। और जो लोग गंगा वैली में रहते थे, जिन्हें हम आर्यंस कहते हैं, ये जो लोग थे, जो आर्यंस थे, जिनकी कास्ट आर्यंस की थी, ये गंगा वैली में इन्होंने अपनी स्टेट कायम कर ली। इन्होंने जो है ये एक रूल बनाया कि जो भी लोग आर्यन पोल से नहीं आते हैं, यानी आर्यन कास्ट के नहीं हैं, इनको हम इनकॉर्पोरेट नहीं करेंगे, यानी शामिल नहीं करेंगे अपनी स्टेट में। जो आउटसाइडर्स हैं, जिनकी कास्ट आर्यंस की कास्ट नहीं है, जो आर्यंस को बिलोंग नहीं करते हैं। आगे पढ़ते हैं। देयरफॉर आखिरकार एक स्ट्रॉन्ग कॉन्शियसनेस बन गई अपनी प्योर लैंड की, यानी कि ज़मीन हमारी है। इनमें जज्बा पैदा होगा, इनमें ये कॉन्शियसनेस पैदा पैदा होगी दिमाग में कि जो ये ज़मीन है ये सिर्फ एक कास्ट को बिलोंग करती है, that is Aryans. और ये जो ज़मीन है जिस पे आर्यंस रहते थे, इसका नाम इन्होंने रखा आर्यवर्ता, जिस पे सिर्फ आर्यंस बसा करते थे, जो स्टेट इन्होंने कायम की थी।
अब हम आगे पढ़ते हैं, आगे समझते हैं व्हाट इज़ जनापदा। जनापदा का मीनिंग क्या है? प्यारे बच्चों, टर्म जनापदा कंपाउंड वर्ड है, दो अल्फाज का मुरक्कब है। ये कंपोज्ड है जना वर्ड से, जिसका मतलब है ट्राइब, एंड पदा, पदा का मतलब है फुट। तो हम लिटरल मीनिंग अगर देखें इस वर्ड की, जनापदा वर्ड की, तो इसका जो सब्जेक्ट मैटर बनता है, इसका जो मीनिंग बनता है, दैट इज़ पॉपुलेशन. जो आबादी के साथ डील करे उसे हम जनापदा कहते हैं। प्यारे बच्चों, अर्ली वैदिक टेक्स्ट, जो वैदिक टेक्स्ट हैं संस्कृत में जो लिखी गई हैं वेदास की किताबें, उनमें रिवील किया गया, उनमें बोला गया है कि बहुत सारे जनाज जो थे, बहुत सारे जनापदाज जो थे, या ट्राइब्स कह लीजिए, ट्राइब्स जो थे जो आर्यंस को बिलोंग करते थे, आर्यंस जो थे वो रहते थे सेमी नोमाडिक ट्राइबल स्टेट में, जो पूरी तरह नोमाडिक नहीं थे, सेमी नोमाडिक थे। ये जनाज, ये ट्राइब्स रहते थे, आर्यंस जो थे, जो सेमी नोमाडिक ट्राइबल स्टेट में रहा करते थे, ये जनाज थे या ट्राइब्स को बिलोंग, एक ट्राइब को बिलोंग करते थे। लेकिन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम में, वक्त गुजरने के साथ साथ ये अर्ली इंडियन जो स्टेट्स हैं या early Indian iron age Rigveda जो है, जिसे आयरन एज में लिखा गया था। ऋग्वेदा क्या है? ऋग्वेदा एक टेक्स्ट है। ऋग्वेदा जो है, जो आयरन एज में लिखी गई थी, ये एक अर्ली वैदिक टेक्स्ट है, सबसे ओल्डेस्ट बुक जिसे माना जाता है हिंदूज की तरफ से। आयरन एज ऋग्वेदा में लिखा गया है कि जना जो थे दे कोलसेस्ट, यानी कि मर्ज हो गए, मिक्स हो गए जियोग्राफिकली फिक्सड जनापदाज में, यानी एक ही जगह, एक ही जियोग्राफिकल एरिया में ये बसने लग गए। और इन्होंने कुछ स्टेट्स कायम कर ली जो हमने स्टार्ट में ही पढ़ा, जिनका नाम इन्होंने जनापदाज रखा। और यही जनापदाज एक जियोग्राफिकल एरिया को सेलेक्ट करते थे और वहीं पर एक ट्राइब जो है रहती थी, अपना जो एरिया है, अपना जो स्टेट है वो कायम कर लेते थे। आगे समझते हैं। और ये जनापदा जो थे ये गवर्न होते थे, यानी इन पर एक रूलर रूल करता था, या राजा कह लीजिए जो इन पर रूल करता था। और हर एक राजा की, हर एक रूलर की अपनी आर्मी होती थी और साथ ही साथ इन जनापदाज का अपना एक कैपिटल, राजधानी हुआ करती थी।
ये जो बादशाह थे, जो जनपदास पे रूल करते थे, जो लोगों पर रूल करते थे, जिनकी अपनी आर्मी थी, ये लार्ज आर्मीज़ भी रखते थे और इनको रेगुलरली हर महीने सैलरीज भी दिया करते थे। और ये सैलरी जो ये इनको दी जाती थी, ये कॉइन्स की होती थी बनी हुई, ये कागज़ की नहीं, कॉइन्स की बनी होती थी, जिन पर पंचिंग हुई होती थी या इस पर इसकी शक्ल बनी होती थी राजा की या किसी और ख़ास चीज़ की जो शक्ल बनाई गई होती थी, और ये कॉइन्स ही इनकी सैलरी जो है बनती थी, यानी कि इनको सैलरी कॉइन्स के हिसाब से दी जाती थी हर महीने। आज जो हमने टॉपिक्स पढ़े, स्टार्ट किया, मुझे उम्मीद है आपने वो टॉपिक्स जो है अंडरस्टैंड कर लिए होंगे। आगे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसको, इसी लेसन को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह।